हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम बैक है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल माइग्जाम सॉल्योशन में आज हम इगनू का फ्री सॉल्व असाइन्मेंट लाए है सब्जेक्ट कोड MLI 005 इंटरनेट रिसोर्सिस का इसका शेशन है 2024-25 अगर आपको इसके अलावा किसी और सब्जेक्ट का असाइन्मेंट चाहिए हो तो आप हमें दिये गए नंबर पर वाट्स अप कर सकते हैं चलिए शुरू करते हैं हमारे सब्जेक्ट का नाम है इंटरनेट रिसोर्सिस यह फ्री सॉल्व असाइन्मेंट है सबसे पहले हैं पर आपके कोश्चंज दे रखें आपको जैसे कि फर्स्ट पार्ट में आपको दो कोश्चंज करने हैं कोई से भी आप टू अटेम्ट कर सकते हो और सेकिंड जो पार्ट है उसमें से आपको कोई भी फाइव कोश्चंज अटेम्ट करने है चलिए देखते हैं सबसे पहले आपको यह first part का question number first यह रखा है define meta resources explain the types and the importance of meta resources यहाँ पर आपको explain करने कि meta resources होते क्या है फिर उसके बाद आपको types और importance बतानी है meta resources की इसके बाद यहाँ पर आपको types बताए गई है meta resources के इसके बाद bibliographic database यह सारे आपके क्या types आजाते है meta resources के जैसे के bibliographic database library catalogs search engines indexes n IG taxonomics directories इसके बाद आपको बताय हो है meta database directory का इसको में धीरी धीरी स्क्रोल कर रहे हूं आप चाहो तो वीडियो को पोस्ट करके भी इसको नोट डाउन कर सकते हैं यहां पर आपको इंपॉर्टन्स बता हुई है मैटारी सोर्सेस की जिसे की इन्हेंस करती है जिसे डिसकोवलेटी को इंप्रूबड करती है और इफिशेंट इंफॉमेशन अगर्षोस मेंज्मेंट कर ТЙए है यहांपे आपका यहां पर कहरा इसके बार इपर इसके बाद आपका 2002 को समयات इंद और इसके पर स्सक्रेंट ने का इह इंदे रुव मेरे किसी बार कका वन मिल्लीड सब्सक्राइब legal 처्र अभर बहल एक के बाद यहाँ पे टाइब बताए गए है जैसे कि e-book हो गया, e-generals हो गए, database हो गए, online catalogs हो गए, digital libraries हो गए, multimedia resources हो गए, आप चाहो हो तो वीडियो को post करके लिख सकते हो, अगर आपको लग रहे है कि वीडियो बहुत जादा fast run हो रही है तो, online courses and institutional government, legal resources, यह सारे आपके क्या है, टाइप से रखे है, social media, blogs, e-government services, यहाँ पे आपका second question बिखातम था, अब यह second part का first question है, इसमें से भी आपको चार question करने थे, तो सबसे first question आपका, describe the technical infrastructure required for a digital library, यहाँ पे आपको बताना है कि technical infrastructure क्या क्या चाहिए होता है, digital library को बनानी के लिए, मतलब क्या क्या require होता है, उनके लिए, सबसे पहले हाँ पे आपको पूरा इंट्रोडक्शन दे रखा है, देन उसके बाद hardware बता रखा है, infrastructure के, यहाँ पर आपके points दे रखा है, आप इसे note down कर लीजे, यहाँ पर आपको software, software infrastructure बताया गया है, इसके बाद network, infrastructure, data management, security and access control, user interface and experiences, इसके बाद आपका second question शुरूवत है हाँ से, what are the approaches to achieve in taro probability, in digital library, implementation, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले introduction दे रखा है, इस question का, और यहाँ पर आपको points दे रखे हैं, आप वीडियो को पोस्ट करके लिख सकते हैं, क्योंकि हमारे पास time की short touch है, तो मैं से जल्दी जल्दी scroll कर रहे हूं, आप वीडियो को पोस्ट करके इसे लिख सकते हैं, इसलिए, यहाँ पर आपको points दे रखे हैं, जिसे के, persistence, identifiers, collaborative framework, frameworks, open access and open data policies, policies, यहाँ पर आपको conclusion दे रखा है इसका, इसके बाद आपका third question आता है, what are the different types of search tools and facilities available on the internet, describe their advantages and disadvantages, यहाँ पर आपको सबसे पहले introduction दे रखा है, इसके बाद search engine बता रखे हैं, example यहाँ पर दे रखे हैं, आपको Google, Dingo, Yahoo, advantages के अगर हम बात करें, तो यहाँ पर आपको वो दे रखे हैं, disadvantages दे रखे हैं, matter search engines के भी दे रखे हैं आपको यहाँ पर, आप इसे लिख लीजे, अब चाहो तो अपनी तरफ से भी points आट कर सकते हैं, यहाँ पर आपको conclusion दे रखे हैं, इसके बाद आपका last question आता है, what do you understand by campus, wide information, system, CWIS, discuss some of the CWIS available on net, यहाँ पर आपको सबसे पहले introduction ही दे रखा है, आप भी अपने question को कुछ इसी type से लिखेंगे, introduction, main body, conclusion, तो आपको भी अच्छे number में लेके chances होते हैं, यहाँ पर आपको की features बता रखें, CWIS के, यहाँ पर advantages बताई हुए है, disadvantages, आप भी अपने assignment का format कुछ इसी type से रखेंगे, तो आपको भी अच्छे number मिलने के chances हैं, यहाँ पर इस in conclusion के साथ खतम किया गया है, अगर आप कोई वीडियो पसंद आए, तो इसे like करना ना भूले, इसी के साथ अपने सभी friends के साथ इसे share करें, ताकि उनके भी help हो पाए, और इसी के साथ अगर आपको कोई भी special subject पर assignment चाहिए, तो आप हमें comment box में बता सकते हैं, thank you so much.